क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले। Hello guys, welcome to my YouTube channel. जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको लॉगिन का डिज़ाइन और उसके ब्लॉक कैसे सेट करना है वो सब चीज़ मैंने आपको बता दिया है, और ऑलरेडी हमने रजिस्टर के ब्लॉक और रजिस्टर का डिज़ाइन कैसे करना है वो भी मैंने ऑलरेडी बता दिया है, जो कि लास्ट के वीडियो में। तो लास्ट वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो वीडियो आप पहले देख लीजिए, जिससे आपको ईजी तरीके से इसके आगे का प्रोसेस पता चलेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि है ना, मैंने आपने मेरे मोबाइल स्क्रीन पर देखा था स्टार्टिंग के जब मैं ओवरव्यू दिखा रहा था एप्लीकेशन का, तो एप्लीकेशन को ओपन करते वन टाइम आप लॉगिन कर लोगे, रजिस्टर कर दोगे, तो बार बार आपको लॉगिन नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट एप्लीकेशन ओपन होते ही आपका जो कि मेन स्क्रीन ओपन होगा, जो कि प्ले का स्क्रीन ओपन होएगा। तो जिस तरह आप इंस्टाग्राम का, फेसबुक का देखते हो, जिसमें है ना एक टाइम में लॉगिन करते हैं, बाद में फिर यूज़र कभी भी उस एप्लीकेशन को ओपन करता है अपने मोबाइल में, लॉगिन नहीं पूछता, डायरेक्ट उसका लॉगिन हो जाता है। जब वो अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करता है तब जाके उसे लॉगिन पूछता है। तो ये चीज़ आपको कैसे क्रिएट करना है इस एप्लीकेशन के अंदर, तो ये चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखिए तो आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो उसके पहले मैं बता दूं, तो आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आता हूँ तो जिससे आप अपना एप्लीकेशन और भी बेहतर और अच्छा बना सको। और मैं फ्यूचर में बहुत सारे टूर्नामेंट के एप्लीकेशन भी लेके आने वाला हूँ, जिससे आप टूर्नामेंट के एप्लीकेशन बना के फ्यूचर में जितने भी गेम्स आ गए एपेक्स, लूडो वगैरह के, तो आप वो भी ईजी तरीके से बना के अर्न कर सके। तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए। अब हम चल जाते हैं डायरेक्ट कोडुलर के वेबसाइट पे। तो आप देख सकते हो जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, तो यूजर लॉगिन करता है, तो लॉगिन करने के बाद में मैंने लास्ट में एक डेटा स्टोर करने का आपको बताया था, जैसे कि टाइनी डेटाबेस के अंदर हम एक वन और येस नाम का भी डेटा स्टोर करा रहे हैं। और यही चीज़ मैं आपको रजिस्टर की स्क्रीन बता देता हूँ, जैसे कि स्क्रीन टू के अंदर मेरा रजिस्टर का ब्लॉक्स है, तो इसके अंदर भी मैं आपको नीचे स्क्रॉल कराता हूँ, इसके अंदर भी आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि टाइनी डेटाबेस के अंदर वन और येस स्टोर करा है। तो ये सेम टू सेम लॉगिन और साइन अप दोनों की स्क्रीन पे मैं ये स्टोर करा रहा हूँ। अभी क्यों स्टोर करा रहा हूँ मैं बता दूँ, जैसे कि आप देख सकते हो ये है लॉगिन की स्क्रीन, ये है स्क्रीन टू मेरी रजिस्टर की स्क्रीन। और कभी भी आप कोडुलर पे कहीं भी एप्लीकेशन क्रिएट करोगे, एक होती है स्क्रीन वन, वो मेन स्क्रीन होती है, जो स्क्रीन ओपन होती है, जो भी डेटा आपको देना है वहाँ दे देना है कि वो स्क्रीन को कौन से स्क्रीन पे जाना है वहाँ से। तो ये होती है मेन स्क्रीन। तो इसके अंदर मैं डिजाइनर पार्ट में आ जाता हूँ, तो जब भी आप मेरा एप्लीकेशन ओपन करोगे आपको डिस्क्रिप्शन में उसका डेमो मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो ये लोगो दिखेगा, लोगो लगाना बहुत ही सिंपल है, आपको बैकग्राउंड में ब्लैक कर देना है। ब्लैक करने के बाद में आप देख सकते हो इधर बीच में एक जो कि इमेज ले लेना है, और उसके बाद में फिर इधर आप देख सकते हो इधर मैंने स्पेस दिया हुआ है। स्पेस देने के बाद में एक लेबल लगा देना है डेथ जोन नाम का, जो भी आपका एप्लीकेशन का नाम है वो नाम से। वो बाद में आप देख सकते हो नीचे मैंने है ना एक प्रोग्रेस लाइनर प्रोग्रेस बार लगाया हुआ है। लाइनर प्रोग्रेस बार आपको इधर यूजर इंटरफेस के अंदर इधर ये लाइनर प्रोग्रेस बार आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये देख सकते हो ये मिल गया, तो इसे मैं डिलीट कर देता हूँ। तो ये मैंने सिंपल तरीके से लगाया हुआ है। और इधर मैं कंपोनेंट पे आपको दिखा देता हूँ, एक तो मैंने नोटिफायर लिया है और एक डिवाइस टूल लिया है, टाइनी डेटाबेस लिया, क्लॉक लिया है और एक पुश नोटिफिकेशन लिया है। पुश नोटिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और ये आपका स्क्रीन वन पे ही लगता है। आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है। और बाकी कोई भी स्क्रीन पे आप पुश नोटिफिकेशन लगाओगे वहाँ लगेगा, लेकिन आपका मेन स्क्रीन वन पे लगेगा। आप इधर पुश नोटिफिकेशन लगाओगे, बाद में कोई दूसरी स्क्रीन पे भी इधर से आप देख सकते हो, जैसे नोटिफिकेशन का आपको एक्सपेरिमेंटल के अंदर पुश नोटिफिकेशन मिल जाता है, कोई दूसरी स्क्रीन पे आप ड्रैग करो, एक बार इधर आप, एक बार मतलब ये आप देख सकते हो जैसे हमने स्टार्टिंग में लिया था, इसे आप कॉपी करके इधर पेस्ट कर दो और दूसरे स्क्रीन पे जाके ये पुश नोटिफिकेशन को ड्रैग करो, इस, इसके अंदर आप कुछ दूसरा पेस्ट करो। तो आप दूसरा पेस्ट करोगे ट्राई करने का होएगा ही नहीं, क्योंकि वो एक बार एक एप्लीकेशन के अंदर एक ही नोटिफिकेशन का आप है ना वन सिग्नल की आईडी लगा सकते हो, कोई दूसरी वन सिग्नल की आईडी नहीं लगा सकते हो। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। तो स्क्रीन वन पे आपको पुश नोटिफिकेशन का ये आपको ब्लॉक ले लेना है। तो आपको पता रहेगा कहाँ का ब्लॉक लेना है। आप मेरे लास्ट Video को फॉलो कर रहे हो तो आपको ये सब लेबल्स के अंदर इधर आप देख सकते हो यूजर इंटरफेस के अंदर आपको नोटिफायर मिल जाएगा। और इधर आप देख सकते हो जैसे यूटिल के अंदर आपको है ना डिवाइस आईडी मिल जाएगा, टाइनी डेटाबेस आपको स्टोरेज के अंदर मिल जाएगा और क्लॉक का जो कि आपको सेंसर के अंदर मिल जाएगा। देख सकते हो सेंसर के अंदर आपको क्लॉक का कंपोनेंट मिल जाता है। और ये पुश नोटिफिकेशन आपको एक्सपेरिमेंटल के अंदर पुश नोटिफिकेशन मिल जाता है। ये हम क्यों लगाते हैं, क्योंकि इसके थ्रू हम नोटिफिकेशन सेंड करते हैं। अब इसके बाद मैं आ जाता हूँ ब्लॉक सेक्शन में। ब्लॉक सेक्शन में आने के बाद जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ तो ये ब्लॉक सेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है। जब यूज़र स्क्रीन इनिशियलाइज होगी, जब यूज़र एप्लीकेशन ओपन करेगा तो लॉगिन स्क्रीन पे जाना है या फिर रजिस्टर स्क्रीन पे जाना है या फिर डायरेक्ट मेन स्क्रीन ओपन करना है, तो ये हमारे स्क्रीन वन डिसाइड करेगा। तो ये कैसे डिसाइड करेगा, ये सबसे पहला क्या करेगा, देख सकते हो जैसे स्क्रीन इनिशियलाइज होगी तो हमने क्लॉक कंपोनेंट लिया हुआ है। तो इस क्लॉक कंपोनेंट के अंदर आप देख सकते हो मैंने है ना एक हज़ार मिली सेकंड सेट किया हुआ जो कि वन सेकंड तक ये आप देख सकते हो स्क्रीन लोड करेगा, वन सेकंड बाद हमारा कंडीशन चेक करेगा। तो आप देख सकते हो इधर आपको पोस्ट करके देख लीजिए, इधर हज़ार डाल देना है और इधर आप देख सकते हो ये दोनों को अनेबल रखना है, जो कि डिसेबल रखना है और इसे थाउजेंड इधर डाल देना है। ये हम अपने ब्लॉक के अंदर डिसाइड करेंगे कि हमें कब इसे अनेबल करना है, हमें डायरेक्ट अनेबल नहीं रखना है, मतलब हम ब्लॉक के अंदर कंडीशन लगा के इसे अनेबल करेंगे। जैसे आप देख सकते हो स्क्रीन इनिशियलाइज हुई तो इधर आप देख सकते हो क्लॉक वाला कंपोनेंट टाइमर अनेबल कर देना है, इसे ट्रू कर देना है। ये ट्रू हो जाएगा तो जब ये ट्रू हो जाएगा इधर आप देख सकते हो ये सब ब्लॉक आपको इधर दिख जाएगा, टाइमर अनेबल का ये वाला ब्लॉक, और इधर स्क्रीन इनिशियलाइज का ब्लॉक आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो इधर आपको देख सकते हो ये स्क्रीन इनिशियलाइज का ब्लॉक आपको दिख जाएगा। और इधर अनेबल टाइमर का आप देख सकते हो क्लॉक के अंदर आपको इधर ये अनेबल टाइमर ये देख सकते हो ये वाला आपको अनेबल वाला ये दिख जाएगा और ट्रू वाला आपको लॉजिक के अंदर भी दिख जाएगा। और आपको नहीं पता ये कहाँ का कंपोनेंट है तो आप जो देख सकते हो ये कंपोनेंट जैसे कि when clock timer, तो इधर बस आपको कीबोर्ड पर टाइप करना है when clock, तो आप देख सकते हो when clock timer, तो टाइप करोगे तो आपको देख सकते हो ये सब मिल जाएगा। आपको नहीं मिल रहे कंपोनेंट तो आपको नाम दिख रहे हैं मेरा Video देख के, तो आप डायरेक्ट टाइप कीजिए, सर्च कीजिए, आपको मिल जाएंगे। तो जब टाइमर वन सेकंड हो जाएगा तो टाइमर क्या करना चाहिए, हम if else वाला ले लेंगे। तो if else वाला लगाने के बाद में आपको कंट्रोल के अंदर if else वाला इधर लगा देना है। इसके बाद में एक इक्वल टू वाला लेना है, देख सकते हो इक्वल टू वाला आप टाइप के लॉजिक इक्वल टू, तो देख सकते हो ये वाला आ गया, तो ये आपको ला देना है। ये लाने के बाद में आपको टाइनी डेटाबेस लेना है। टाइनी डेटाबेस के अंदर आपको अभी स्टोर नहीं कराना है, गेट करना है वैल्यू। क्या गेट करना आप देख सकते हो गेट वाला आपको मिलेगा, ये वाला आपको लगाना है और इसके अंदर टैग हमने डाला है वन, तो देख सकते हो ये टैग डालना है और वैल्यू इधर कुछ भी नहीं डालना है और इक्वल टू येस करना है, इक्वल टू येस करना है। उसके बाद में फिर आप देखना है कि ये येस क्यों कर रहे हो और वन टैग क्यों डाले। तो जैसे कि मैंने आपको लॉगिन स्क्रीन पे बताया था, इधर आप देख सकते हो स्क्रीन टू के अंदर इधर रजिस्टर कर रहे थे, जब हम स्टोर कराते वन और येस, तो ये हमारा मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर हम ये चीज़ स्टोर करा रहे थे।
तो ये कंडीशन चेक करेगा स्क्रीन वन जैसे इनिशियलाइज होगी कि ये उसके मोबाइल डेटाबेस के अंदर स्टोर है कि नहीं। और यदि नहीं रहेगा ये स्टोर तो मतलब बंदे ने एप्लीकेशन को है ना इंस्टॉल किया, मतलब अभी तुरंत उसने इंस्टॉल किया, फिर आधे घंटे इंस्टॉल किया, फर्स्ट टाइम ये अब लॉगिन कर रहा है। और यदि ये अवेलेबल रहेगा तो डायरेक्ट उसको लॉगिन करने के लिए, रजिस्टर करने के लिए नहीं पूछेगा, डायरेक्ट उसका मेन स्क्रीन ओपन कर लेगा जो कि वेलकम का स्क्रीन। और वेलकम की स्क्रीन ओपन होती है, जैसे मैंने इधर कंडीशन लगाया तो वहाँ मैंने कंडीशन लगाए हुए वो सारे डेटा एक्सेस करेगा जो मैंने लॉगिन पे बताया था कि ये सब डेटा एक्सेस करके वेलकम स्क्रीन पे शो होएगा। तो ये चीज़ आपको लगाना, तो आप देख सकते हो इसे इक्वल टू ये कंडीशन ट्रू होता है तो डायरेक्ट वेलकम स्क्रीन ओपन होना चाहिए, और यदि इसके मोबाइल डेटाबेस के अंदर नहीं रहेगा ये तो डायरेक्ट जो कि लॉगिन का स्क्रीन ओपन होना चाहिए। तो यूजर ने पहले रजिस्टर किया रहेगा तो लॉगिन कर लेगा, और user first time application use कर रहा है तो रजिस्टर पर क्लिक करके वो रजिस्टर की स्क्रीन पे चल जाएगा। बाद में फिर वो रजिस्टर की स्क्रीन पे जाने के बाद, जैसे कि मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता दिया है इसका रजिस्टर का स्क्रीन कैसे क्रिएट करना है, वो रजिस्टर करके वेलकम के स्क्रीन पे आ जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आता रहेगा, नहीं समझ में आता तो इसे आप पॉज करके इस तरह ब्लॉक सेट कीजिए तो आपको और भी बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। तो ये वीडियो में बस इतना है। अब नेक्स्ट वीडियो में जो कि हम बात करेंगे वेलकम स्क्रीन की, जो कि हमारा मेन स्क्रीन है जहाँ मैच रहता है। तो मैं आपको एक बार ओवरव्यू दिखा देता हूँ। इसके अंदर बहुत ज़्यादा ब्लॉक है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब आप समझ जाओगे आपने कोई एप्लीकेशन पर काम किया तो आपको बहुत ही ईजी तरीके से समझ में आ जाएगा वो एप्लीकेशन के बारे में। तो आप देख सकते हो ये कुछ ब्लॉक्स है वेलकम स्क्रीन के। तो, तो इसका ट्यूटोरियल आपको नेक्स्ट पार्ट में मैं दे दूंगा, तो जिसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा नेक्स्ट पार्ट का, तो वो डिस्क्रिप्शन में आप चेकआउट कर सकते हो। तो जिसके अंदर हम सीखेंगे वेलकम स्क्रीन को बनाना कैसे, उसके लॉजिक कैसे सेट करना है, इसका डिज़ाइन कैसे क्रिएट करना, वो सब चीज़ मैं नेक्स्ट वीडियो में हर पार्ट वाइज आपको समझाते जाऊँगा। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया रहेगा। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जाते थे वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आते रहता हूँ और भी टूर्नामेंट के फ्यूचर्स में मैं वीडियो लेके आने वाला हूँ, तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.